हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं एक मिनिट्ट एक पार्सल श्कैन में डाल दो यह पार्सल रेसेप्शन में देदो यह लिजे शामो जी बड़ा यह पार्सल लो जेस्टिस राई के लिए आया है वो पर प्राइवेट लॉज में वेटे उनको देदो बाप परे जेस्टिस राई उनके पास कौन जाएगा? क्यों? क्या हुआ? अभी दस बाते सुना देंगे चेक एंड मेड राय सत्रंज किलना भूल गए? ऐसी कोई बात नहीं है मैं बस आज तगड़ा खिलले के मोड में नहीं हूँ और सुनो तुम भी आज मुझे हराने की कोशिश नहीं करोगे समझे? क्यों भई? तुम्हारा जनम दीन है इसलिए? बेलकुल बहुत अच्छा गेम खेला तुम्हें एक और केले? ठीक है हेलो सर रैसर क्या है? हपी बड़े सर आपके लिए पारसल आया है ठीक है रखो इधर रखो इधर आँ अब क्या है सर यह लो थैंक्यू सर थैंक्यू गरी मच्छ सर अपर बड़े सर कुछ आईगे तो बुलिये का सर ठीक है उसने सोचा भी नी होगा अदाट की जगा टीप मिलेगी यह सब लोग ना मुझे खूसट और खडुस समझते है लेकिन मुझे इसे कोई दिकत नहीं है इन फैक्ट मुझे मसा आता है अरे यह सब छुड़ो पैकेट खुलो ना क्या है यह है क्या देश के सर्वस्टेश कानूनी दिमाग को सम्मान कुरवक भेट कोई नाम नहीं प्रेस दे टेल क्या आपने काहा था बाउम ब्लस्ट वा है? हाँ सर, लाउंच में सर, वो दोनों बही थे सर यह देखे सर यहादो काच ही काच है, वोड़ा फेस पे काच के टुकड़े हैं, यह जखन बाट कहरा नहीं देख रहा है, अखोन भी ज़्यादा निकला नहीं है, तो फिर उसके मौत कैसे होगी? सर, शायद बक्से के अंदर काच के टुकड़े रखे होंगे, हाँ सर, इसमें काच का शोपीस था, स्कैन करते वक गार्ड ने देखा था, एक्चुली सर, आज जेस्टिस राइस सर का बर्ड़े था ना, इसलिए बॉक्स किसी ने बेजा था, लेकिन सर, यह बॉक्स तो मैटल इटेक्टर स्कैनर सबसे प्लेर हो के आया था, फिर पता न हाँ सर, प्रेस्ट टेल, क्या है यह? जो कुछ इस बॉक्स में होगा शायद उससे रिलेटेड है, यह पारसल तो जेस्टिस राइ के लिए था, यह जेस्टिस लाल बिनावजे मारेगे, शौपत्तन, तब यह आनलाइन शौपिंग की गई है, चारों तरफ कांच बिख रह है है, इन लों का कहना था कि दमाका हुआ है, अगर पैकट के अंदर कांच था तो दमाका हुआ कैसे? और अगर यहां पर बाम ब्लास्ट था तो फिर मेटल या प्लास्टिक के टुकडे या फिर बारोद कुछ तो होना चाहिए नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है पर एकाम करो, अगर पार्सल में बाम था तो डिटेक्ट कैसे नहीं होगा, सर पार्सल में ऐसा कुछ था नहीं साब, मैंने ध्यान से देखा था और स्कैनर मसिन में साब सिर्फ कांच का सामानी दीख रा था, अचा इस स्कैनर की फुटेज स्टोर तो होती होगी, हाँ सर, फुटेज ओके, वो फुटेज देख सकते हैं हम लोग, यह क्या है, कोई शोपीज तो लग रहा है, देखें सर, कहीं कोई मेटल है ही नहीं, और इतला पार्दर्सी काची ही हो सकता है, जब वो डेलिवरी बॉय था, तब की फुटेज है, हाँ सर, और कल बारिश की वज़ह से, सीसी ट केमेरा खराब हो गया था, आप कहरें तो सीक्योर्टी का बड़ा इंतिजाम है, यह आपका इंतिजाम है, सॉरी स्थे, अब दे देखें, हमारे पस यह एक सुराग बचा है, वो पुरियर एडी, बस, तो लो एक छोटा सुराग तो हाथ लगा, वाकि फॉरंसी क्लैम में सा कुछीरे बचारी नहीं है, यह समघ में नहीं हा रहा है, आखर यह हुआ, कैसे? यह सांगे तुके रहे तेरे समघ में नहीं है आ रहा है वे नो डोनों की मौद वूगा कैसे? अधर n 예? यह समघ में आ गया की मौद यहां है कांच का बेहना कमकल 깯 experts वब एक सबस्क्राइब और सर्व जब हमने इन कांच के ने और कर बोग तेस्ट है तो पताचला के इसमें एक एक ऐसा जहर मिला हुआ था जो कुल भी, अपने घर पे बना सकता है। Sir, आप तो बोल रहे थे कि ये गुत्थी सुल्जी नहीं है, वगर आपने तो पुरा केस ही सॉल्व कर दिया है। ने, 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 पंकाज, ये केस सॉल्व नहीं हुआ है। सिर्फ ये पता लगा है कि काँच के टुकडे जहरी ले थे। बहुसे केस जितना सिंपल दिख रहा है, उतना सिंपल है नहीं। लेकिन सर, इसमें तना कन्फूजन क्या है। काँच ब्लास्ट हुआ और उसके टुकडे न दोनों को लगे। जहरी ले काँच के टुकडे, जहर खून में मिला और और इन दोनों की मौत हो गई। रइट? लेकिन तुमने बीच में क्या का, काँच ब्लास्ट हुआ। अब सवाल ही है कि काँच ब्लास्ट कैसे हुआ। जब इसमें कोई विस्फोटक नहीं है, किसी किसम का कोई केमिकल नहीं मिला है, तो यह ब्लास्ट हुआ कैसे? फोरेंसिक सर्जिंट कौन है? मैं हूँ. तो पर तुम बताओगे ना? फोरेंसिक एक्सपर्ट हूँ, जादूगर नहीं हूँ. अच्छा, समझ में नहीं आ रहे तो जादूगर नहीं हूँ. सर, सर, इन जहरीले टुकडों के अलावा हमें एक और चीज मिली है. क्या? यह, यह कार्ड जो इस गिफ्ट के पास था. यह कार्ड का पेपर वैसे तो मोटा दिख रहा है, लेकिन एक्च्छल में यह दो पेपर को यूँ चिफका कर बनाया गया है. और यह देखी, इसमें क्या लिखा है? सजाए मौत. मतलब खुडी ने सिर्फ कतली नहीं की. कतल के साथ साथ एक मेसेज भी बीजा. सजाए मौत. जो हुआ उसका बहुत दुख है आमें पर ऐसे समय में भी हमें आपसे कुछ सवाल करने पड़ेंगे. जी, मैं समझ सकती हूँ. आपको, आपको किसे पुशाक है? जी, मेरे पती कानून परस सथ और नाइपरी इंसान थे. तो जाहिर सी बात है कि ऐसे इंसान के लाखों लोग दुश्मन हो सकते हैं. वो अपरादी जिनको इन्होंने सजा दी थी. वो वकील जो इनकी सकती से बहुत परेशान थे. और इनके फैसले से नाखुश भी. आए दिन उन्हें धंकिया बरे फून आते थे और लेटर्स भी. पर इन सब के भावजुद भी वो अपने आप पर गर्व महसूस करते थे. उन्हें लगता था कि उनकी इमानदारी का ये इनाम था. इससे आगे में और कुछ आपको बतानी पाऊंगे. पर हाँ, आनन आपको सब कुछ पता देगा. आनन? आनन कोन है? आनन इनका परस्नल असिस्टंट है. कहा में लेंगे, Mr. आनन? वो मेरे पती के चेंबर में हैं उपर बैटकर काम कर रहे हैं. अब चाहे तो उन्हें मिल सकते हैं. Mr. आनन? परस्टिस राये पर बहुत सारे हमले हुए थे. बहुत लोग दुश्मन थे उनके. क्या जानते इनके बारे में आप? Sir, उनको दंकी देने वाले लोगों की कमी नहीं थी. अच्छा, इसे कितने लोग थे जिन्होंने जान से मारने की दंकी दी थी? अंगिनत. यह रही उनकी ट्रॉफीज. यह सच्पूज ज्यादा है? लोग उने बहुत सक्त समझते थे. लेकिन सच्पूछो तो, Sir, बड़े इमानदार और न्याप्रिय थे. यहां तक वकील भी उनसे ड़ते थे. और अपरादी उनके नाम से कापते थे. धमकी बड़े खत तो ठीक है, लेकिन यह पत्थर और स्याही क्यों? कई साल पहले किसी ने खिड़गे जे पत्थर फेंका था, तो Sir ने पत्थर भी रख लिया था. और यह स्याही की बाटम? अरे, Sir, यह तो कुछ ही मैने पहले की बात है. यह तो कुछ है. यह, क्या कर रहे हो? तुम्हारी इसी श्याही ने मेरी सुन्हें की पुर्वाट्चित्ती. यहादे ना, अभी चाकर भी बुल्णी पहोगे मुझे, नई पुल्ण पहोगे तुम्! रपो, आननन जाते बॉटल लाओ. यह, सर. अब यह बॉटल सुविनियर बनेगी हमारी स्टडी रूम में. यह, सर. कमल को इस हरकत के वज़े से फिर से जेल हुई? शायद अभी जेल में ही हो. फेटी, यह सारी चीज़ें अपने कभजे में ले लो. और मिस्टर आननन, जज़साब को जिन-जिन लोगा ने दमकी दिये. सब की डिटेल से ही है हमें. सब के लिश्च चाहिए. यार वीरेन, प्लीज यार, एक बार फिर से पता करो यार, शायद कुछ पता चल जाए. जब यह पॉसिबल है ही नहीं, तो पता चलेगा कैसे. देखिए, आप स्रिफ मुझे कांच के टुकड़ें दिखा रहे हैं. ना इसमें बारूद है, ना चेमिकल है, ना कोई मिटल, और कोई विस्पोटक पदार्द भी तो नहीं है इसमें. कि हमें पता चल सेगे कि यह ब्लास्ट के वज़े क्या है? विरेन, वहाँ पर जो कुछ था वो ही दूँगा ना, वहाँ पर सिर्फ कांच के टुकड़ें और कुछ नहीं था. तो सर यह बॉम ब्लास्ट है ही न. क्योंकि दुनिया में ऐसा कोई भी बॉम नहीं बनाए जो सिर्फ कांच के टुकड़ें से बनाओ. कांच में विस्पोटक गुण होते ही नहीं है, सर. तराइ तो अंडस्टैंड. मुझे मालूम है कांच में विस्पोटक गुण नहीं होते हैं. लेकिन वहां पर ब्लास्ट हुआ है, ब्लास्ट में सिर्फ कांच के तुकड़ें मिलें और कुछ मिले ही नहीं है. तो सर, आइ विश कि आप ये केस जल से जल सौफ कलें. ताकि हमें भी तो पता चले कि ये ब्लास्ट हुआ कैसे. सर! सर, आप लोग, आप लोग कांच के गुड़ों के बारे में बात कर रहे ना? मैं ऐसी किसे को जानती हूँ, जो हमारी हेल्प कर सकती है. ग्रेट! सर, उसको हर तरह के कांच के बारे में पता है. I think हमें एक बार उसे मिलने ना चाहिए. मिलते है, तारिका, तुम जिससे काओगी उससे मिलते हैं. बस मुझे सिर्फ ये पता करना है का अकिरी ब्लास्त हुआ कैसे? हाँ बई, कहां तक हुँचा? सर, बस दो मुने, और हो जाएगा तो मुने. ओके. देखें पूरवी को क्या मिला? कुछ पता चला? राय सापके? हाँ, सर. कुछ अजीब से मेसेज़िस मिले जस्टिस राय और जस्टिस लाल के पीछ. अजीब मेसेज? कैसे हैं? ये देखें. सर, ये मेसेज़िस है या शायद कोई कोल्स है, जो नंबर्स और लेटर्स को मिला के बनाए गए है. ये देखें. सर, ये मेसेज़िस जस्टिस राय ने जस्टिस लाल को दो बार बेचें. एक बार तीन महीने पहले, और दूसरी बार सिर्फ एक महीने पहले. अब या तो ये इन दोनों दोस्तों के बीच का कोई सीक्रेट कोड है, या तो फिर कोई ऐसे खास बात है जो जस्टिस राय जस्टिस लाल को बताना चाहते है. एक काम करो, ट्राय करो, डिकोट करने के लिए. देखो, कुछ पता चलता है क्या. या यह यह लिच पूरी वे? हाँ सर्, जस्टिस राय के पी आनन ने जो में दंकियों के बारे बतायता सर्, उससाब से हमने यह तीन सस्पेक की लिच बनाई है. तीन बागों में क्यों? क्या है? अब यहां पे जितने लोग हैं, इन में से सभी लोगों ने कभी न कभी जस्टिस राय को धंकि दिये, और इन में से जातर लोग जेल में भी है. लेकिन यह वनेश, यह एक मार्डर के केस में अंदर गया है, और बाद में इसके दिमागी आलट ठीक नहीं है, इसलिए से रिया कर दिया गया है. और यह, कमल जी, इन्होंने जस्टिस राय पे C.I. फेकी और इस जुर्में इन्हें अंदर कर दिया गया है. फिलाल यह कहां पर है, उसकी कोई जानकारी नहीं है. सर, यह दूसरी लिस्ट जो है, इसमें से यह थीन लोगों को सजाए मौत दी है सर, जस्टिस ने, और यह वी जेल में अपनी सजा काट रहे है. तीन, यह चौता, यह कौन है? सर, यह है किशोर जी. इनके बेटे को जस्टिस ने थीन साल की सजा दी दी ती सर. और न्यूज में एक आर्टिकल आई थी के यह सजा जादा देनी की जरूत नहीं थी. और इस वज़े से वो शायद डिप्रेशन में होगा और उसने अपनी आत्मातिया का ली सा. तो इस किशोर के पास अच्छी खासी बज़े है बदला लेने के. और यह है धवन. यह एक वकील है पेशे से. और अजीब बात यह है कि पिछले साल इसने जस्टिस राई के कोर्ट में बहुत सारी केसस लड़े. पर वो एक भी जीत नहीं पाया. सारे हार गए. तो कहीं यह हारा हुआ वकील बागदा लेने के चक्कर में राय साब को आप यह भी हो सकता है कि यह कोई काबिल वकील ही लिना हूँ. तो अब कुल मिला कि हमार बास बजते हैं चार सस्पेक्ट. एक एक कमल, ओनेश, किशोर और धावन. सर, गिफ्ट भेजने वाले का पता चल गया, वो गिफ्ट कमल ने भेजी थी और शौपेतान वालों ने कुरियर की ID से पता किया है. तो उनके बास उसका अड्रस तो होगा? नई सर, अड्रस का तो पता नहीं चला है. कोई बात नहीं, कमल जी जेल में था, वहाँ से पता चल गयाएगा. वहाँ चलते हैं. Sorry, officer. लेकिन हमें उसे एक महीना पहले ही छोड़ना पड़ा है. चर्च पे आमला किया था, एकनी जल्दी छोड़ किया? एक मिनट. आपने कहा कि उसे छोड़ना पड़ा. लेकिन क्यों? उसकी तबियत की वैसे. क्योंकि सालों से उसको नशेगी लिप थी. साथ साल पहले वह एक केस में पकड़ा गया था. वहाँ उसने पीना छोड़ दिया. लेकिन जेल से छूटने के बाद फिर सुनब तिना शिरू कर दिया. इसलिए उसका पूरा लीवर खराब हो चुका था. ये भी तो हो सकता है कि उसने लीवर खराब होने का बाना किया हो? नहीं नहीं साथ. हमने डॉक्टर से कंफर्म करके उसे छोड़ा था. अच्छा उसका अब एड्रेस तो होगा ना आपके पास, वो दे दीजी है. एड्रेस वो है. लेकिन मुझे लगता है वो वहां नहीं मिलेगा. वो हॉस्पिटल में ही मिलेगा. क्यूंकि उसे जल से जल लीवर ट्रांस्प्लांट करने की जरूद थी. यहां तक मुझे पता है कि शराब के आदी लोगों को लीवर ट्रांस्प्लांट की जज़त नहीं मिलती है? मिलती है. अगर शराब ही कम से कम 6 मिने तक शराब ना पिये तो और यहां जेल में तो मिलने से रही, इस बिन्हें पर हमने इसको पर्मिशन दे दी. अगर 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 आज़ा तो अपनी जान बचाने के लिए इसने कहीं न कहीं किसी आस्पिटल में रेजिस्ट्रेशन तो करवाया ही होगा. यह कोई छोटा मोटा इलाज तो है नहीं? तो कहीं भी हो जाए. शेहर में गिनने चेने होस्पिटल है जहाँ पे ट्रांस्प्रांट हो सकता है. मैं ढूंटें इस कमल को. अरे तारीकाई तुम कहां ले आए भाई मुझे? मैं तुछ भूजा तुम किसी ग्लास फेट्टे में लेके जाओगी? बड़ अनिवे, यह जो कुछ भी है ना, है बड़ा खुबसुराइब. शुक्रिया. आप… Sir, she is my friend Vivian. यह beautiful art gallery इसी की है. यह से खुबसुरूद आर्ट पीसे बनाती रहती हैं और काँच के भी. अड़ विवियान, ही इस डॉक्टर सालूंग है. Hello. Okay, we need your help. हमें काँच और काँच की चीजों के बारे में information चाहिए. एक मुर्डर मिस्ट्री सॉल्ट करने के लिए. अच्या. अच्या, विवियान, यह सारी चीजें आप ही ने बनाई है? जी. अब्यसलिए आप ही ने बनाई होंगी, लेकिं कैसे? बहुत आसाने. वैसे दो काँच को पिगलाकर बनी है. प्रोपें टॉच से काँच पिगलाया जाता है और उसी पिगलायूए काँच को मंच अकार दे दिया जाता है. अचा हाँ. यह एक एक एकसरी इमेज है. काँच के शोपीस का. लेकिन सप्राइजिंग बात यह है कि यह पूरा ब्लास्ट हो गय विवियन, एक बार जरा फिर से देखो गहर से. शायद कुछ ऐसी चीज हो जो तुमने अभी तक देखी नहीं है. एक मिनिट, इसकी नोग देख रहे हैं आप लोग? यह जान बुछ कर बनाय वी तो नहीं लगती. अबिन जिसने भी से बनाया है, उसने काँच को पिगला कर बहुत जल्दी उसे थंडा कर दिया है. बिल्कुल तुरंत. जिससे कि यह काँच का अयकार नागे बून के जैसा रह गया है, बल्कि इसकी नोग पतली, लंबी और नाजुख हो गई है. थाट्यो सो मुच फॉय है. तुरंत को पिगला करके थंडा कर दिया है. तुरंत. त वह हाँ, वह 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 अपना चाहिएगे प्लीज. कि शूर, धवन, भूवनेश, आप्तीनों को जस्चिस राए के कून के दिश्ले में यहां बुलाया गया है. अम बर गया? बड़ा बगवान बनता था, लोगों के जिद्धिकों का पैसला करता था. जोलो, अच्छा है, अम्मर गया. सर, इसे देखके तो लगते है कि यह दिमाग यालत से ठीक नहीं है. वो सकता है ना टप कर रहा हूं? असाइलम के अटिन निसलिप रहे इसके? सर, इसमें तो लिखा है कि एक महिनने से बाहर ही नहीं गया असाइलम से. वो यह रपोर्ट को डॉक्टर ने बनाएगे, यह देगे? ठीक है, लिज़ाओ, इसे. चलो, चलो. खुष्टो, आपड़ी होंगे ना? जेफ्टी, रायकी मौत्स है? टेक्खे, मैं मानता हूँ कि मेरे बेटेने गल्थी की थी. गलत संगत में पड़ गया था वो. लेकिन न तो उसका कुनाह इतना बड़ा था और नहीं उसकी उम्र कि उसे माफ न किया जा सके. और फिर अगर सजा देनी ही थी, तो कम सजा दी जा सकती थी उसे. लेकिन जस्टीस राय ने ऐसा कुछ ने किया. जिसके वहे से आपके बेटे ने आत्मात्या कर ली. और आप जस्टीस राय को उसका जिमधार मानते हैं. बिल्कुल मानता हूँ. और मैं खुद को भी जिमधार मानता हूँ. शायद, मेरी अपनी परवरिश में कोई कमी रह गई थी. और धवन जी आप, आपने पिछले साल में जस्टीस राय के कोर्ट में सत्रा केसिज लड़े हैं. और आप सत्रा के सत्रा केसिज भार गए. आपको भी गुस्सा आया होगा, इसलिए आपने… तो इस वजह से मैंने उनका खून कर दिया. ऐसा सोच रहे हैं आप? इससे बचकानी सोच कोई हो जी नहीं सकती. इस वजह से कोई किजी का खून करता है क्या? इस जज्जमेंट की वजह से आपके क्लाइंट्स आपको छोड़कर चले गए? वकील के तोर पर आपके बदनामी हुई? जस्टिस राय ने ना सिर्फ आपके खिलाब जज्जमेंट दी बलकि आपके प्रैक्टिस के खिलाब, आपकी वकालत के खिलाब जज्जमेंट दी. सर मैं मानता हूँ आपने जो कुछ भी कहा सच है, लेकिन इससे ये कता ही साबित नहीं होता कि मैंने उनका खुन कर दिया है. दमजी साबित नहीं हुआ तो क्या हुआ? वो तो सकता है ना? देखिये सर, मेरी इतने सालों के प्रैक्टिस है, इस प्रैक्शे में कोई नया नहीं हुँ मैं, सर मैंने इतने सालों तक मैंनत करके बहुत नाम कमाया है, लोग जानते हैं मुझे, और सर, जिस वक्त जस्टिस राय का खुन हुआ, उस वक्त मैं कहा था, क्या कर रहा था, कि जिस वक खुन हुआ, उस वक खुन ही वहाँ पर मौजूद नहीं था, समझे आप, इसलिए आपके गवाब और आपके सारे सबूत, हमारे लिए कोई माइने नहीं रखते, आप सिर भूलिएगा मत, कि जब तक ये केस सॉल्व नहीं होता, आप हमारे शक के दाएरे में हैं। जी, एड्रिस तो नहीं है। तो डॉक्ट साब उसको अगर डॉनर मिल गया, तो आप उसे कांटेट कैसे करेंगे। सिंपल है, हम डॉनर्स और जरुरत मन पेशेंट के लिए हमारी वेबसाइट पर अपलोड कर देते हैं। और सभी पेशेंट्स अपने डॉनर्स की सही लिस्ट वहाँ पे देखते हैं और हमें कांटेक्क करते हैं। पिगले हुए गरम-गरम कांच को तुरंत ठंडा करना है। तुरंत। और पानी से ज्यादा अच्छा ये काम और कौन कर सकता है। तो ऐसे बनी ये काज की पून्द। लेकिन जिस्टिस राय की जिस पून्द से मौत हुई थी वो तो काफी बड़ी थी। ठीक है। मैं भी एक बड़ी बून बलाने की कोशिश करता हूँ। ये कोच जाकर है क्या। कुछ पता ही नहीं चले। मैं कोड़। कुछ यहीं पूछोगे थी थोड़ी मरंपट्ट्रों करने दो यार। पस काच के इस बूंद जैसे आकार को सिर्ध एक तरीके से बनाया जा सता है। गरम-घरम पिगले काच को पानी में गिरा कर पिगला हुआ काच पानी में किरेगा। और तुरंत ठंड़ा हो करके ये बूंद जैस आकार लेलेगा। इस के साकायर की वज़े से ही इसे कांच के आंसु भी का जाता है यार ये कांच के आंसु के बारे में छोड़ कैसे बनते हैं ये कांच कांच आंसु फूटा के सी ये बता पैने वही तो पता करने कोशिश कर रहा था बॉस मैंने इस काच के आंसू, मतलब इस बूंद के अगले सिरे को बहुत होडने की कोशिश की लिगिन कुछ नहीं वा, उसके बाद मुझे याद आया पारसल के साथ मेसेज भी आया था और उस मेसेज में लिखा हुआ था, प्रेस देल मैंने ये इसकी दूंद, इसकी पूच को दबाया भम आपको मालूम ही अप सर ये पूच दबाया और फूड़ गया ये कुछ समझ में नहीं है मैं समझा दो दरसल ये सब कुछ होता है काच के अणूओं में भीशन भौतिक तनाव की वज़े से जैसे ही काच गरम-गरम काच पिगलवा काच एक दम ठंड़ होता है इसके अनूओं में बहुत सबर्दस्त भौतिक तनाव हो जाता है है कि अच्छी तरह से जानता है डौक्तर पुनित अपनी केबिन में है तंक यू ड़क्तर सब ड़क्तर सब मेरे लिये डोनर मिल गया है हा कभ है मेरा ओपरेशन कब कर सकते हैं वह अभी हम आपका ओपरेशन नहीं कर सकते क्योंकि आपके लिए-स इदो या पिला है फिर आप लोग मुझे कहां लेकना जा रहे ह। मैंने ऐसी कॉछ गलती भी नहीं कीए जस्टिस रै काखुण हो गया है क्यों किया खूण? जस्टिस रै का खूण? लेकिन मैंने वंच नहीं किया आपने शॉपरताउन गूर्ट से जेस्टिस राइक के लिए उनके जनम दिन पर तौफा बेजाते हैं नहीं तो मैंने कोई तौफा नहीं पेजाता है तुमने कुछ नहीं किया तो फिर तुम अंडर्ग्राउंड क्या थे देखें मैं अंडर्ग्राउंड नहीं हुआ था सच मुछ मेरी तवियत खराब रहती है इसलिए शहर से बाहर है जोइंड कर लिया है मैंने जेल से चुटने के बाद मैं भई रहता हूं और पासर कांच का वाजीब सर्शोपीस जो आपने जेस्टिस राइक को भेजाता है शौपाथा जिस पर आपका कॉंटाइक टीटेल्स भी था हां मैंने शौपाथान वेबसाइट से शौपिंग जरूर किये और पार्सल भी बेजा है लेकिन अचस्तिस वाइक को नहीं पेजा है मैंने मेरी बेटी को बेजा है तो कि उसका जनम दिन था मेरी वाइफ मुझ से नाराज है तो मैंने वो सौपाथान वेबसाइट से खरीदा और मेरी बेटी को पार्सल कर दिया कोई सब होते है इसका तुमारे पास हाँ है ने सर मैं आपको सौपाथान वेबसाइट का मेरा एकाउंट दिखाता हूं उस पर आपको पता चल जाएगा कि मैंने कब और क्या खरीदा है देखे देखे यह आदमी तो वाके सच बोल रहा है इसने तो वह गिफ्ट अपने बेटी के लिए खरीदा था और वह भी जसिस राइक के मौत के दो हवते पहले मतलब कातिल जान बुच के हमारा ध्यान इसके तरह बढ़का रहा था यानि वो जो कोई भी है उसे कमल की पूरी हिस्ट्री के बारे मालूम था उसने उसके घर से वो पार्सल का डबबा चुराया उसमें काज का सामान रखा और किसी तरह से जस्टिस राइ तक पहुचा दिया कातिल वही है जिसने ये पार्सल जेस्टिस राई तक पहुचा है एक मिनटे ज़रा तौस ये देखो इस एड्रेस के नीचे की तरफ एक और एड्रेस और ये दोनों पते अलग-अलग है एक सुराग मिला ता वो भी गलत निकला, मतलब कमल बेकसूर है बोस मैं इस कागस को लेब में ले जाकरके अच्छी तरह से चेक कर लेता हूँ और दूसरी बात उन दोनों डेट पने संडे था और जिस दिन खत्ल हुआ है, उस दिन भी संडे था. एक्जाट्ली सार्ड. और मारे जाने से पहले वो दोनों शत्रंज केल रहे थे? यह सर्ड. जो मेसेजिस जस्टिस राय ने जस्टिस लाल को भेज़े हैं, वो कोई कोड़ नहीं, शत्रंज की चाले थे. वो दोनों चाहें कहीं भी हो, अपना शत्रंज का खेल जरूर पूरा करते थे. जहाँ छोड़ा, अगली बार वही से पकड़ते थे. अब दोनों भी जजजेज, संडे के दिन, शत्रंज खेलते थे. और ये बात कातिल जानता था, इसलिए उसने उसी संडे को खुद अपने हाथों जाकर वो पारसल डिलिवर किया. वो जानता था कि जस्टिस राय वहां होंगे. असर वो ये भी जानता था कि जस्टिस लाल भी वहां पे होंगे. पर उस एक्स्टिस लाल की जान बेवज़े चली गई. आलाकि असलिवाद तो यह है, कातिल चाहता था कि जस्टिस राय के साथ-साथ जस्टिस लाल को भी खतम कर डाने. किशोर, जतिन, बुवनेश, इन तीनों की कुंडले निकालो, देखे तो सही, कि इन में से किसी के पास कोई वजय थी, इन दोनों जजजेस को मारने की, और फिर धवन, पता लगाओ, उसके सारे के सारे कीसिस, उसने जस्टिस लाल के कोड में लड़े थे, वो क्या है, और किस अजस किये हैं सर, या, सर, तरवण के बारे में पता कार किया आए, जथीस्टिस लाग के कोड में सर वो सौ मेसे पिच्छतर केसे जारा था आप सर्टर जटिन के जेल रिकॉर्ड उसके वकील ने डिप्रेशन के बिना पर जटिन को छोडने की अपिल कि अपिल और उसकी अपिल ठुकरा दे गए थी जच कोई और नहीं जस्टिस ला ली थे तो जटिन के पिता किशोर के पास अच्छी खासी वजया है कतल करने की और इतना पेचीदय प्लान वो बना पाएगा वही तो सर किशोर एक स्कूल टीचर है उसे कैसे पता वगा कि कांच के आसू से किसी की जान जा सकती है यह तो इस बात पर निरबर है कि यह किशोर मास्टर जी स्कूल में कौन सा विशे पढ़ाता है पता लगाओ यह कौन सा सब्जेक पढ़ाता है स्कूल में रेबा धवन की उसके बस वे ऐलिवाई है तो बस इन दोनों के ऐलिवाई फिर से चेक करो अच्छी तरह से बच्चों आज मैं तुम्हें एक नया एक्सपेरिमेंट सिखाऊंगा जानते हो किसका कलर्स का एक्सपेरिमेंट रेडी यह देखो दूध है अब मैं इसमें डिफरेंट कलर्स के एक ड्रॉप डालूँगा अब जब मैं यह बड़ इसके अंदर डालूँगा तो तुम्हें देखने को मिलेगा कि अणू किस तरह के से प्रक्रिया करता है देखो देखा इसे कहते हैं विज्ञान का जादू कमाल है नहीं मैं आपके प्रियोग की बात नहीं कर रहा हूँ आपके बारे में बात कर रहा हूँ आपने कभी बताया नहीं कि आप विज्ञान पढ़ाते हैं आप लोगी हाँ मैं तो बस वो प्रात्मिक विज्ञान पढ़ाता हूँ आपने बच्चों को वो कांच के आसुवाला प्रयोग दिखाया हैं कैसे पूछ दबाते ही ब्लास्ट हो जाता है आप क्या बात कर रहे हैं मुझे नहीं पता है आपको सब पता है अब ज़रा इन ब चालते हैं आप रवीवार याद है अपको जिस दिन टीचर पारेंट मीटिंग थी और उसे दिन जस्टिस लाल और जस्टिस राही का खोन भी हुआ था उसे न आप आये नहीं थे अप्शन थे इस केस में जिन लोगों पर हमें शक था उनकी आलबाई से यानि कतल के वक्त को कहां थे किस के साथ थे उसका पूरा ब्योरा सबोत के साथ हमारे पास सिवाय आपके रवीवार को आप कहां थे मैं घर पर ही था मेरी तभियत ने ठीट थी इस लिए मैं जानी पाया सूट अब घर पे नहीं इन कलब हाउस मैं थे जस्टिस राइ को वो पैकेश करने गय अगर मैं मालनों कि आप ठीक कह रही हैं, कोई सुबूत है आप लों के पास? सुबूत तो खारा भी नहीं है. अच्छाओ इस अब एक अजार यहां बनाया हूँ हूँ, आपने यहां पर प्रयोक शाला यहां बनाया हूँ, आपने, यहां पर Angeles को लिखाते हैं, इसके अलावा कहीं प्रयोक करते हैं यह यह चग है? सर्. अब आप तर्फा sex aap.? आप लोग वहाँ कहा जा रहे हैं अरे यह क्या कर रहे हैं आप प्रफिजर साब आपको सबूच चेहिए थे ने वही डून रहे हैं साब पहचान रहे नहीं साब यह तो एक टुकडा है ऐसे बहुत सारे टुकड़े यहां मिलेंगे कर यहां पे आसपास खोडा गया तो क्या आपको भी बता हैं यह कोई साधारन कांच के टुकड़े नहीं है डॉक्टर साब आप में जो एक्सपेरिमेंट्स किये थे और जो प्रयोग सफल नहीं हुए आपने उन कांच के टुकड़ों को लाकर यहां पर दबा दिया हैं अब यह आप सच बोलेंगे कि इस कांच को आपके टेस्ट करें कि अगर इसमें टेस्ट किया तो इसमें वो जहर जरू मेलेगा हाँ मैंने ही उन दोनों को मारा है क्योंकि उन दोनों ने मिल करके मेरे बेटे को मारा है मैंने उसी वक्त ठान लिया था कि इन दोनों से अपने बेटे की मौत का बतला लूगा मैं मैंने मैंने इन दोनों पे मैं जानता था कि उसकी बेटी के बारी में भी पता था वो उसे बटे गिफ्ट जरूर भेजेगा अरे भाई साम ये भी लेना बस उसी गिफ्ट का डब्बा मैंने वहां से उठा लिया और अपने प्लान को अन्जाम दिया मैंने उसे बहुत सवधानी से पैक किया और फिर डब्बे पे पुराने एड्रेस के उपर नया एड्रेस ल फिर मैंने उन दोनों की मौत का समान वहां पहुचा दिया मुझे जो करना था मैंने कर दिया मैंने उन दोनों से अपने बेटे की मौत का बदला ले लिया उसे इंसाफ दिला दिया इंसाफ नहीं सिर्फ बदला था इसे ना तो तुम्हारे मरेवे बेटे की आत्मा को शांत हां तुम्हारे इस गल्ती से उन्हें सबक ज़रू मिलेगी अपनी बची वे जिंदगी जेल में काटते वे शायद आप भी अपना सबक सीखी लेंगे करे में यारे वे जे में आपना की स tane ने अपना का में द़ूरू में टात ए्रहू हुए हुँ हुए हुए